बात करने वाले हैं wazirx hack को लेके, जो तीन दिन पहले हैक हुआ था wazirx का, उसको लेके अब तक क्या कुछ हुआ है और wazirx के ऊपर जिनके फंड्स अटके हुए हैं उनको वापस मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, और जिनका पैसा हैकर लेके चले गए उनको भी अपना रिफंड मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो आज सिर्फ और सिर्फ wazirx की बात करेंगे। और तीन दिन हो चुके हैं wazirx का हैक हुए और wazirx की टीम ने अब तक क्या-क्या स्टेप्स उठाए हैं उसके बारे में बात कर दे बात कर लेते हैं। स्टेप्स तो ज़रूर उठाए गए हैं, यहाँ पे कंप्लेंट भी की गई wazirx की तरफ से। और एक सबसे बड़ा अपडेट आज आ रहा है wazirx का, ठीक है, क्योंकि एक छोटा मोटा तो हैक है नहीं, हैक जो भी हो जितना भी फंड जाए वो सब यूज़र्स का जाता है, इफेक्ट सिर्फ यूज़र्स के ऊपर पड़ता है। तो 2000 करोड़ का तकरीबन तकरीबन का हैकर्स ने फंड उड़ाया wazirx के ऊपर से। तो wazirx का एक लेटेस्ट ट्वीट ये बता रहा है कि in response to the recent cyber attack one of our multi sign wallet we are announcing a bounty program to recover the stolen asset. तो बाउंटी प्रोग्राम यहाँ पे अनाउंस किया है wazirx ने, ठीक है। बाउंटी प्रोग्राम का मतलब क्या होता है कि जो ये पता लगा सके कि पैसा कहाँ गया है, ठीक है, मतलब एक तरह से पता लगा लेना, और जब तक पता नहीं लगेगा तो फिर रिकवरी होगी कैसे, तो रिकवरी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो बाउंटी प्रोग्राम यहाँ पे लॉन्च किया अपने एसेट्स को वापस लाने के लिए, क्योंकि जब तक वो एसेट्स वापस नहीं आएंगे तब तक आपको आपका पैसा मिलेगा नहीं, ठीक है। और we invite the community to participate in bounty one track and freeze offering rewards up to ten thousand worth dollar worth of USDT for actionable intelligence that lead to freezing the fund. तो जहाँ फंड है, क्योंकि अभी फंड कहीं ना कहीं मौका है wazirx के ऊपर, अगर Support मिलता है एक बढ़िया और बाउंटी प्रोग्राम में इस इस बाउंटी प्रोग्राम में अच्छा Support मिलता है wazirx को, तो क्या हो सकता है, फंड्स की रिकवरी के चांसेस हैं, फंड्स फ्रीज़ किए जा सकते हैं और फ्रीज़ हो जाएं तो रिकवर होने के चांसेस यहाँ पे बन सकते हैं। Bounty two white hat recovery providing a five percent incentive of the recovered amount as a white hat reward. तो एक तरह से इनाम की घोषणा की है, एक तरह से इनाम दिया जाएगा उसको जो ये पता लगा लेगा, ठीक है। ये सारा बाउंटी प्रोग्राम का एक स्टेप यहाँ पे ज़रूर लिया है। अब यही देखना ज़रूरी है क्या इस बाउंटी प्रोग्राम में कोई आ, ऐसा काम कर सकता है या नहीं कर सकता, क्योंकि बहुत सारे यूज़र्स परेशान हैं wazirx के, ठीक है। उनको ना तो विड्रॉल मिल रहा है, जिनके अभी भी wazirx पे हैं उनको एक होप तो है, चलो wazirx पे पड़ा तो है पैसा, लेकिन जिनका चला गया, जो हैकर लेके चले गए, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इफेक्ट है। हालांकि दोनों इफेक्ट हैं, जिनका चला गया वो हैकर लेके वो सबसे ज़्यादा परेशान है, और जिनका wazirx पे पड़ा है वो इसीलिए परेशान है कि भैया कहीं हमारा भी उड़ ना जाए, ठीक है। प्रॉब्लम दोनों के साथ है और दोनों की प्रॉब्लम इस टाइम पे हम अच्छे से समझ सकते हैं। तो बिल्कुल अब तक wazirx की टीम क्या क्या कर रही है, wazirx की टीम को लेके यहाँ पे निश्चल शेट्टी का भी एक ट्वीट आया, और जब ये हैक हुआ था तभी wazirx के स्टेप्स के बारे में यहाँ पे बताया गया कि बाउंटी प्रोग्राम लॉन्च करेंगे, जो आज लॉन्च कर दिया है, ठीक है। और further discussion on continue tracing of fund fund movement, ठीक है, फंड की जो मूवमेंट है वो क्या चल रही हैं उनको यहाँ पे ट्रेस किया जा रहा है। और we have inform all the other exchanges, some have responded, some are yet to. तो एक्सचेंजेस का Support बहुत ज़रूरी है। जितनी मार्केट की बाकी एक्सचेंजेस है ना, अगर वो Support करती हैं, हालांकि बहुत सारी एक्सचेंजेस Support कर रही हैं, लेकिन अगर सबका Support मिलता है तो their support in recovery will be crucial as the stolen fund move. तो सभी एक्सचेंजेस का Support ज़रूरी है। तो बस एक होप है, जो स्टेप्स यहाँ पे उठाए गए हैं वो डेफिनेटली अगर वर्क करते हैं तो सारा फंड रिकवर हो सकता है, ठीक है। अब उसी न्यूज़, उसी अपडेट का आप इंतज़ार कीजिए जब ऐसा ट्वीट, ऐसा पोस्ट आता है wazirx की तरफ से कि हाँ कुछ खुशखबरी मिली है, फंड्स को रिकवर किया गया या फ्रीज़ किया गया, ठीक है। कुछ इस तरह का अपडेट मिलता है तो उसके लिए आपको थोड़ा सा मतलब वेट करना पड़ेगा, मिल सकता है ऐसा अपडेट, ठीक है। और आज हम ये भी थोड़ा डिस्कस करेंगे जो बाकी इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं, बहुत सारे लोगों का फंड कॉइन डी सी एक्स पे भी होगा, ठीक है, जो बाकी अदर इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं, ठीक है, तो क्या उनके साथ भी ऐसा हो सकता है? देखो, होने को किसी भी एक्सचेंज के साथ हो सकता है, ठीक है। अब ये wazirx का जो हैक हुआ ये बहुत सारे क्वेश्चंस रेज करता है कि ये हैक हुआ कैसे, क्या ये हैक लापरवाही से हुआ है, ठीक है, कोई लापरवाही बरती गई है, और अगर बरती गई है तो इसमें किसकी लापरवाही है, ठीक है, ये सब इन्वेस्टिगेशन से ही पता चल सकता है। और क्या ये हैक हुआ है या करवाया गया है, देखो इन्वेस्टिगेशन में ये सब चीज़ें क्लियर होती हैं। इन हैक हुआ है या करवाया गया है, हैक लापरवाही से हुआ है, किसी की लापरवाही है, ठीक है, क्योंकि फंड तो यहाँ पे यूज़र्स का ही गया है। और इससे बाकी इंडियन एक्सचेंजेस को सीखने की ज़रूरत है कि अगर उनकी सिक्योरिटी सेफ्टी में कुछ, उनके वॉलेट्स में कुछ सेफ्टी की आ, कुछ कमी खामियां हैं तो उनको यहाँ पे दुरुस्त किया जाए, उनको यहाँ पे देखा जाए, परखा जाए, ताकि उनके साथ ऐसा ना हो। क्योंकि जो गलती wazirx के साथ हुई है, जो भी हुई है, ये तो टाइम बताएगा कि किस कैसे हुआ है, लेकिन बाकी एक्सचेंजेस को यहाँ पे सीख लेना चाहिए ताकि बाकी एक्सचेंजेस के यूज़र्स को यहाँ पे इम्पैक्ट ना पड़े। और सबसे ज़्यादा यूज़र्स जितने भी हैं, चाहे कॉइन डी सी एक्स के हों चाहे wazirx के हों, आप अपने फंड की सेफ्टी देखिए, आपका फंड कहाँ सेफ है। जब आपको विड्रॉ लेना है, एनी टाइम आपको विड्रॉ मिले, ये आपको डिसाइड करना है, ठीक है। आपको अपना फंड कहाँ रखना है, ट्वेंटी फोर सेवन आपको जब भी विड्रॉल की ज़रूरत है, पैसे की ज़रूरत है, वो भी मिलना चाहिए, क्योंकि wazirx पे अभी विड्रॉल नहीं मिल रहा और विड्रॉल की प्रॉब्लम रही है इंडियन एक्सचेंजेस के साथ। तो ये अब तक का सिनेरियो है wazirx के साथ। जो भी आगे अपडेट्स रहेंगे वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।